Welcome back traders natural gas का आज का अपडेट लेते हैं बट उससे पहले Instagram पर फॉलो कर लो। वहाँ पे भी थोड़ा सा हम लोग वीडियो डाल रहे हैं रोज, उसे जाकर देखना। एनीवेज natural gas की हम लोग बात करें तो शुरुआत करते हैं इन्वेंट्री डेटा से। फ्राइडे को डेटा अपडेट नहीं हुआ था तो यहाँ पे डेटा आया अल्टीमेटली यहाँ पे फोरकास्ट था कि 69 बिलियन के रिजर्व्स बचेंगे but actual number 71 billion metric cube तक रहा। तो इसका मतलब ये है कि डिमांड उतनी नहीं रही but this is very close by एक फैक्टर आपको समझना है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो सेलिंग प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा बिल्ड नहीं हुआ। अगर आप यहाँ पे लास्ट थ्री डेज का वॉल्यूम देखोगे तो भी आप ये चीज़ रियलाइज करोगे। बट यहाँ पे अल्टीमेटली एक पुल बैक आया था, जैसा हम लोग डिस्कस कर रहे थे, इसी बैंड से आया। एंड यहाँ पे 217 से लेके 245 का बैंड है जो करंटली प्रिवेल कर रहा है यहाँ पे इस natural gas के लिए। अगर ये बैंड बीट होता तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। एंड there is one thing यहाँ पे जो हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो हम लोगों ने आज ही रियलाइज किया कि एक ट्रेंड भी है, तो अगर ये बीट हुआ तो फिर देखते हैं क्या होता है। अपडेट तो मैं रोज लेता ही हूँ यहाँ पे natural gas का। आज इनिशियली बहुत अच्छी ट्रेड मिली, मैं आपको बताता हूँ कैसे। यहाँ पे हम लोगों ने डिस्कस किया था, इसके अंदर गैप कवरिंग होने के पॉसिबिलिटीज बहुत होते हैं। इनिशियल यहाँ पर जब ब्रेकआउट आया तो हम लोगों ने पोजीशंस बनाए थे। ऑल्दो उस पोजीशन में हमें ज़्यादा कुछ मिला नहीं, ये एक चीज़ है बिकॉज इनिशियली यहाँ पे जो रन था वो बहुत छोटा रहा, दो सौ चौबीस रुपये से लेके ऑलमोस्ट टू ट्वेंटी सिक्स से दो रुपये से कुछ ज़्यादा नहीं मिलता है। बट अल्टीमेटली वो हम लोग की जो थ्योरी थी वो काम करी, जिसकी वजह से खुशी हुई। एंड वापस से जो ब्रेकआउट है कंटिन्यू हुआ है यहाँ पे। अभी हम लोग देखें तो natural gas यहाँ पे हेड करता हुआ नजर आ रहा है 229.2 के आसपास में। इनिशियल बैंड दो सौ अट्ठाईस रुपये बीस पैसे का है, उसके बाद में 229.2 का बैंड है। ये बैंड बीट होता है 231 का बैंड है। अब एक दिन में 231 को भी ब्रेक करेगा कि नहीं, ये कहना मुश्किल है। यहाँ पर अगर साइडवेज जाता है तो फिर वो एक अच्छा पॉइंट होगा, बट क्योंकि क्लोजिंग अच्छी मिल रही है और 231 के ऊपर हेड होता है तो 233.2 तक के बैंड्स हैं। ये बैंड बीट हुआ तो मैं दोबारा अपडेट ले लूंगा क्योंकि इसके ऊपर जोन्स अच्छे हैं। यहाँ से इनिशियली ब्रेकडाउन वापस आता है, 225.2 का बैंड है। ये बैंड अगर बीट करता है तो 224.7 के नीचे मोमेंटम थोड़ा सा गैदर होता हुआ नजर आ सकता है, फिर 223.1 और 220.7 तक के जोन्स है। With that said, I really hope you guys like this one. जाकर Instagram पर भी फॉलो कर लेना and I'll see you guys in the next one.